जय माकाली, ओम शक्ति, ओम महालक्षमी, नमद, दुनिया में ऐसा कौन है, जो धन नहीं चाहता, ऐसा कोई भी एक उदाहरन दे दे, जो कहें कि मुझे तो धन नहीं चाहिए, जितने भी लोग हैं, जो प्रवचन देते हैं, अधर जाकर जो प्रोग्राम करते हैं, उन्हें भी धन चाहिए होता है, वो भी टिकट लगाते हैं, वो इसलिए छोटे छोटे धन नहीं लेते, क्योंकि उनके पास धन की वरसाथ होती रहती है, तो आज हम उन सभी ग्रहस जनो के लिए बतलाने जा रहे हैं, कि जो चाहते हैं कि मेरे पास धन आए, लेकिन वे परिशान हो जाते हैं, बहुत परिशानी, बहुत मेहनत करते हैं, बहुत परिश्रम करते हैं, लेकिन फिर भी उनके पास लक्षमी जी, सिग्र नहीं आती हैं, तो धीरे धीरे आती हैं, और जाने का रास्ता खोज लेती है तो आज या वीडियो उनके लिए है तो देखिए पूरा वीडियो आपको पसंद आएगा और जरूर पसंद आएगा ऐसा मेरा दावा है क्योंकि हम वह बत्राने जा रहे हैं वह धन की कमी पूरा कर देगा और दो हजार चौबीस आने वाला है अगर आपका दो हजार तेईस अच्छा नहीं गया है बिजनेस लोग चल रहा है जोब में तरक्की नहीं हो पाई है पैसे की बढ़ोतरी नहीं हो पाई है और जो भी पैसे है वो अनावस्टक बैय में चला जा रहा है कभी स्वास्त में चला जा रहा है कभी कर्जे में चला किसी कारण से वह धर आपके खजाने से निकल जा रहा है तो आए आज हम आपको लक्ष्वी मंत्र बतला रहे हैं और वह अपर क्रिया बतला रहे हैं उसे पूरी लगन से करते रहें अगर आप लगन से कारी करेंगे और इस मंत्र का प्रयोग करेंगे और यह प्रिक्रिया का प्रयोग करेंगे तब ऐसा कोई कारण नहीं है कि आपके घर में लक्षमी नहीं आए और आकर टिकी ना रह जाए तो आए जानते हैं बहुत लंबा ब किसी भी शुक्रवार से आप आरम्व कर सकते हैं लेकिन ध्यान रहे आई इटिवेश्ब्स्य ना हो शुक्ल पक्ष आप आरम्व करें पर्थमासी इस अरुआप कर लेorta उसके बाद जब सुक्ल पक्ष पुर्णिमा आ जाए तब कृष्ण पक्ष में जाप को रोके नहीं लगतार जारी रखें सिर्फ आरंभ करने का पक्ष होगा सुक्ल पक्ष उसके बाद आप लगतार जारी रखेंगे về अग्यित rule as मन से मंत्र को करें पूरे सोच से अंदर के अपने आत्म में इस मंत्र को बैटा आंगे ऐसा नहीं कि हमने इस वार एक माना मंत्र कर लिया तो लक्ष supreme जी तो आहीं नहीं हमको देन अगर आप ऐसा सोच कर गरींगे तो ही ओगा किanders लक्षमी जैसे आप बेवसाय कर रहे हैं तो एसा नहीं करना है बहुत पूरे समर्पनिजैश आपको करना है कामना तो मा लक्षमी स्वेंग पूरा करेंगे तो आप ऐसा करिए शुक्रवार के दिन स्नान कर लिजिए इसनान करके लान वस्तर पहन लेजिए लान वस्तर पहनने के बाद आपका जो घर है जो पूजास्थान है वहां पे तो सारी समगरियां होते ही होंगे अच्छत चंदन रोली वगरा सब तो पूजा में अमोमन घर में सब को रखते हैं और आपके यहां भी हो अगर नहीं है तो आप बजार से खरीद के लिए समाने समागरी पूजा में प्रयुक्त होने वाली सिंदूर पीला सिंदूर घी पीला चंदन रोली अर्वा चावल अच्छत के लिए बस इतनी ही चीजें कम से कम पूजा नस्तर प्रलक्ष में और विष्णु और गनेश की मुर्टी तो होगी फोटों तो कोई न कोई तो होगा है अगर नहीं है तो आप खरीद कर लिए और एक पंच दीपक को पंच दीपक ना सही एक ही देखे कभी कभी ऐसा होता है कि लोग खराब घी रख लेते हैं कि चलो एक खाने ही होगी नहीं अच्छा चलो पूजा में काम आ जाएगा और उसी का आप घी कादीपक जलाते हैं तो यह सही नहीं है जिसे आप नहीं खा सकते हैं उसे आप भूवान को क्यों अर्पित करना चाते हो वो ना करें इसके अलावा जिस डब्बे में अपने चावल रखा है और उसी से रोज अप घर में चावल बनाते हैं और उसी में से आप अच्छत निकाल के फिर रख लेते यह भी सही नहीं है जब आप चावल खरीद के लाते हैं तो पहले ही पूजा के लिए निक लक्ष्मी जी को हल्दी भी चड़ता है तो हल्दी रखें और केसर इतने चीजों की बेवस्ता पूजन अस्तर पर कर ले स्राम करने के पश्चाव आप लाल वस्त पहन ले पूजन के पास बैठे सामने में लक्ष्मी गणपती और विश्णु भगवान हो लक्ष्मी जी की खड़ी मूर्थी या फोटो नहीं हो गणपती की भी खड़ी मूर्थी या फोटो नहीं हो और उनका सुध ऐसा नहीं हो जो बाहर की और खोल रहा हूं इसके विश्णु भगवान कीवी फोटो वहां पे होने चाहिए वहां पर आब बैठ जाएे और बैठे के बस्ष्च लगाए रोली Preston लगाए अर इतना लगाने के बासे हैं आप एक स्वेत प्रेपर पहना अगर आपके पास मधोज़ीरत रख सचेया सबसे पहले साइड बना इस स्च्रग्षाइग करने के बाद सबसे उपर लिखे स्रिंग लिखे और जो स्कौयर आपने बनाया है उसमें लिखे सिद्ध लक्ष्मे नमह और नीचे उसके नीचे आप लिखे कि परमंथ आपको कितनी आंदनी चाहिए यहां पर एक बात और ध्यान देने कि आप कुछ कर नहीं रहे हैं और लक तो यह संभव नहीं होगा जो संभव है कभी कभी तो इतना चमतकार भी हो जाता है कहीं से एक राक रुपे आपको आजाएगा लेकिन फिर अनवर्थ नहीं आपता रहेगा इसलिए समर्थ के हिसाब से आप अपने आमदनी को बढ़ाने के लिए वहां पर लिखे माल लेज समर्थ के हिसाब से उसमें वह चीज लिख दीजिए और लिखने के बाद एक दूसरा पेपर लिखे और उस पेपर में आप एक मंत्रे लिखे ओम, स्रिंग, ह्रिंग, क्लिंग, स्री, सिद्ध, लक्ष्मई, नमः और इस पेपर पर जो आपने स्रिंग लिखा है उसको इस पर रख दें रख देने के बाद इसको मोड ले और मोडने के बाद एक ट्रांस्पेरेंट डब्बे में मोड कर रखकर आप लक्ष्मी, गडपती और विश्नु भगवान की चर्णों में रख दें और इस मंत्र का आप एक्सोग वात बार कर लें ऐसा प्रति दीन करें अगर आप ऐसा पात्त माली यहफट आप नहीं कर पा रहे हैं एक्सग वात भार नहीं कर पा का रहें आ धियारा बार हैं कर पा कर लीजिए अपनी आवाज में और 11 बार करने के बाद इसे वहां पर बजा दीजिए लेकिन अगर आप अपने दिल से करते हैं तो यह आपके लिए अच्छा होगा इसके अनावा एक और मंत्र है बहुत परचलित मंत्र है इस मंत्र का भी 108 बार पाट करना बहुत न की वरषात परसाथ करिंग तो हैसा नहीं कि उपर से गिरने लगेगा आपके घर में बच्चों की नौकלी है सारे बच्चों नोपर लग जाएंगी हैं आफ घर में बेटे हुए हैं आपको NE Ōकली लग लग रहा है इस अर्चारों की अनला स्टार्ट अश्त ओगन को आप कर ले 108 वार और इसके कोई सीडी कैसे या पेंड्राइब से या मुबाइल से समंतर को आप बजाएं सुबह और शाम को आरती के समय भी आप इस मंतर को अपने घर में बजा दें और जब आप साम को आरती करते हैं तो एक बार संख जरूर बजातें तो ऐसा कोई कारण हैं कि आपके घर में लक्षमीटी नहीं आएंगे और आने के बाद जाने का सोचेंगे जरूर वास थाई रूप से नुवास करें तो भाईयों बहनों अगर आपको यह जानकारी अच्छी लग रही है तो जरूर लाइक करें शेयर करें ताकि दूसरों को भी इसे लाब हो स करें हैं ओम शक्ति जैमा कारें